बताइए कितना गहरी नींद है, कैसे होगा? सबको जॉब चाहिए, जिसको नहीं चाहिए वो साढ़े चार बजे जग गया, जिसको चाहिए वो सो रहा है, कैसे होगा?
कौन बंदा तो पाँच बजे बोल रहा था।
हाँ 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 हाँ, एक लड़का कौन है ना पाँच बजे बोल रहा था, सही बोल, एक लड़का पाँच बजे बोल रहा था।
Good morning sir.
Good morning, good morning. नींद पूरा हो गया ना?
क्या बोले सर?
नींद पूरा हो गया ना?
हाँ सर, हम तो रोज पाँच बजे उठते हैं।
हम्म, बहुत सुंदर। आप ही बोल रहे थे क्लास पाँच बजे रखने क्या?
मैसेज देखे। नहीं सर, हम नहीं बोल रहे थे।
हाँ, हमको लगा आप ये पाँच बजे उठते हैं तो।
नहीं सर, हम नहीं बोल रहे थे। कभी भी वो क्लास सर हमको उससे प्रॉब्लम नहीं होता।
मात्र तीन कैंडिडेट आए अभी। लुसेंट में जो बोले थे पढ़ने के लिए पढ़े थे क्या? गति संबंधी जो आपका था लुसेंट में जो है आपका,
जी
पढ़े पढ़े हैं।
पढ़े थे सर।
हम्म, क्या क्या समझे उसमें?
सर मेरे पास लुसेंट नहीं है।
हम्म,
मेरे पास लुसेंट नहीं है सर।
लुसेंट तो रखना पड़ेगा, कैसे होगा? लुसेंट
लुसेंट का सामान मिल गया उनका सर।
दिखा रहे कि
खरीद लेंगे। ये मेरे पास नहीं, मेरे पास नहीं है।
ये वाला।
इसको देखिए, दिख रहा है
हाँ सर, दिख तो रहा सर, ये वाला मेरे पास नहीं है।
नहीं है, इसको ले लीजिएगा इसमें।
ले लेंगे सर।
हाँ, इसको ले लीजिए। इसमें शुरू में एक चैप्टर है आपका गति से रिलेटेड है, गति संबंधी ग्राफ, जिसमें दो गो ग्राफ है, तीन गो ग्राफ है, ठीक है। इसको थोड़ा देख लेंगे आज हम लोग। हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं, कोई नहीं आएगा, ठीक है।
जी सर, रिकॉर्डेड देखेगा सर बाद में सर।
और एक चीज़, जब क्लास ख़त्म होता है ना, रिकॉर्डेड वीडियो जब छोड़ते हैं तो उसमें थोड़ा समय लगता है, ठीक ना। उसमें लड़का कमेंट करते हैं ग्रुप में, तो उसमें थोड़ा समय लग जाता है, बहुत लंबा वीडियो रहता है, दो घंटा का वीडियो रहता है ना, तो उसमें समय लग जाता है, इसीलिए लेट से वीडियो जाता है। अभी तक गया नहीं है कभी,
उसका दो दो पार्ट बनाओ ना सर, उसका दो पार्ट बना के सेंड।
तो और दिक्कत हो जाएगा।
एक एक घंटा का होगा, एक एक घंटा का होगा ना, दिक्कत हो जाएगा, फिर हम भूल जाएंगे। एक पार्ट अपलोड करने के बाद फिर दूसरा पार्ट अपलोड करेंगे, भूल गए बस गए। समझे बात को? लड़का को भी लगे, लड़का को भी लगेगा कितना हो गया है, ज़्यादा वीडियो एक ही में रहेगा ना तो ठीक रहेगा, फिर ढूंढने में भी दिक्कत हो जाएगा।
ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं।
जी सर अच्छा है।
Okay sir, okay.
ऐसे एक में रहेगा ना तो सीधा ओपन करेगा, शुरू से लास्ट तक देख लेगा। महारत हासिल करने वाले सब सोए हैं और चट्टा सबको जॉब चाहिए, कैसे होगा बताइए। तो महारत हासिल करने वाले सब सोए हुए हैं, कहेगा क्या मेरा रिजल्ट नहीं हुआ। हम खुद क्लास का टाइम सात बजे रख रहे थे, इसीलिए हम रख रहे थे।
सात बजे ही सर रखिएगा, कभी भी सुबह को होगा ना तो सात ही बजे रखिएगा।
आठ बजे ठीक ही था, वैसे सात बजे भी गलत नहीं था, ठीक है ना।
कम से।
अरे सात बजे इसलिए रख रहे थे ना, अगर कोई एक बजे भी सोएगा ना रात में तो साढ़े छः बजे तक जग के क्लास अटेंड कर लेगा, इसलिए हम सात बजे रख रहे थे ना। सब कुछ सोचे ऐसे तो नहीं बोल रहे थे। अच्छा, कल जो हम लोग वृत्तीय गति पढ़े थे उससे थोड़ा न्यूमेरिकल लाते हैं, ठीक है, इसका जवाब दीजिएगा, ठीक है। वृत्ताकार पथ पर बिंदु ए से एक व्यक्ति चलना प्रारंभ करता है प्रारंभ करता है, ठीक है, तथा पुनः वह बिंदु ए पर वापस आ जाता है, तो विस्थापन तथा वेग और दूरी ज्ञात दूरी ज्ञात कीजिए। बताइए क्या होगा। फ्रेश व्रेश होके बैठे हैं ना, सो के से बैठ गए हैं, फ्रेश होके बैठे हैं आप लोग?
जी सर।
साढ़े चार बजे गए, फ्रेश हुए, थोड़ा योगा कर लिए, हाँ, उसके बाद समय मिला थोड़ा सा किताब पलटा लिया, उसके बाद लेकर के बैठे। अच्छा, आप लोग थोड़ा एक्सरसाइज करते हैं क्या?
नहीं सर, पहले करते थे, अभी टाइम नहीं मिलता।
लेकिन एक एक्सरसाइज आप लोग कीजिएगा, आंखों का एक्सरसाइज। अगर रेलवे में आना हो, अपने आंखों का एक्सरसाइज जब करेंगे तो आपका आई जो है सिक्स बाय सिक्स ही रहेगा सब, समझ रहे हैं ना।
कौन सा एक्सरसाइज सर?
आँख का एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। अगर आँख सिक्स बाय सिक्स रखना है, आँख से पानी गिर रहा है, आँख में चश्मा का ज़रूरत है, इन सब चीज़ों से बचना है। दूसरा बात दूसरा बात ये कि जब हम स्क्रीन पर बैठते हैं, जैसे आपने मोबाइल में पढ़ रहे हैं, स्क्रीन पे पढ़ रहे हैं या एग्ज़ाम देते हैं, जब आप मैं एग्ज़ाम पे बैठते हैं वहाँ पे, तो मेरा आई जो है,
तो आँखों आँख आँखों में दर्द होता है सर, प्रेशर सा आता है, पानी सा आए जैसे।
हाँ हाँ हाँ, तो क्या होता है, आंख पर प्रेशर जब पड़ता है ना, होता है क्या है कि जब आप किसी चीज़ को एक नज़र से गड़ाए रखते हैं ना, तो आंख दर्द देने लगता है। और ज़्यादातर ये चीज़ एग्जाम में देखने के लिए मिलता है, जब आप मेन टेस्ट एग्जाम पे बैठते हैं वहाँ पर इन चीज़ का सामना करना पड़ता है, हो जाता है। जब कोई बड़ा क्वेश्चन आएगा, पांच लाइन छह लाइन का, जब आप उसको पढ़ेंगे फिर उस पर सोचेंगे तो आपका नज़र वहाँ से हटेगा नहीं, उस समय आपका आंख दर्द देने लगेगा, पानी चलने लगेगा। तो इन चीज़ों से अगर बचना है, दूसरा बात, साइको में बढ़िया परफॉर्मेंस करना है। साइको में और इस एग्जाम में दोनों में अंतर होता है। इस एग्जाम में आपको नब्बे मिनट दिया जाता है, सौ क्वेश्चन को देखना होता है। साइको में इसका उल्टा होता है, साइको में आपको दो मिनट में बारह क्वेश्चन देखना होता है। अगर देखें तो ठीक है, नहीं तो दो मिनट में बारह क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। अगले फिर दो मिनट बाद तीन मिनट के लिए दूसरा क्वेश्चन आएगा, उसी तीन मिनट के अंदर देखें तो ठीक है, नहीं तो क्वेश्चन ही डिलीट हो जाएगा। फिर दूसरा क्वेश्चन आएगा, उसके लिए अलग टाइम मिलेगा। कहने का मतलब आप यहाँ पर नब्बे मिनट के अंदर में सौ क्वेश्चन को देखना होता है, वहाँ पर दो दो मिनट तीन तीन मिनट के अंदर में देखना होता है। उसके लिए समय बचाना जरूरी है। आप पलक भी ऐसे झपकेंगे ना तो भी सेकंड लग जाएगा।
समझ रहे हैं ना। तो अगर चाहते कि हम कंटिन्यू कोई भी चीज़ को देखे देखते रहे, पलक भी ना झपके। दूसरा बात, आई का जो रोटेशन है, जैसे ऊपर नीचे पढ़ना होता है, ऊपर नीचे करना होता है, स्क्रॉल करते हैं, ऊपर नीचे देखना होता है, इन चीज़ों को बेहतर करना है तो आई का जो एक्सरसाइज है उसको करना बहुत ज़रूरी है। हम करते हैं, हम अभी भी करते हैं, हम डेली करते हैं। ऐसा नहीं है मेरा जॉब हो गया तो हम छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं है, हम डेली करते हैं।
कौन कौन सा एक्सरसाइज है सर, आप भी बताइए।
हाँ, आँख को क्या करना है, रोटेट करना है, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, ये चीज़ करना है। फिर उसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना है, फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करना है। जैसे देखिए ऐसे ऊपर किया ना, दिख रहा है ना, दिख रहा होगा तो बोलिएगा, ऐसे ऊपर किया, दिख रहा है,
जी सर।
जी जी दिख रहा है।
फिर इसको नीचे किया ऐसे, दिख रहा है ना।
जी सर।
हाँ, ऐसे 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 करना है कम से कम दस बार।
जी सर।
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। कहने का मतलब आप जहाँ से चालू किए, यहाँ से चालू किया ना, यहाँ आएगा फिर एक होगा, यानी कि ऊपर गया तो एक, नीचे आया तो दो, ऐसा नहीं। जहाँ से चालू किया ऊपर से नीचे आया तो एक हुआ, मतलब आप घर से मार्केट गए, मार्केट से घर आए तो एक राउंड हुआ, एक राउंड हुआ।
तो एक।
उसी तरह ये करना है, तो दस बार इधर करना है और दस बार लेफ्ट राइट, दिख रहा है। मतलब आई जो है इधर जा रहा है, देखिए मुंडी आपका सीधा रहेगा, आई इधर जा रहा है, देखिए जा रहा है ना, इधर जा रहा है, दिख दिख रहा है, देखिए दिख रहा है।
जी सर।
जा रहा है, जा रहा है, दिख रहा है।
जी सर।
मतलब आप जितना आप अपना ले सकते हैं, समझ रहे हैं ना, जितना आप ऊपर जहां तक जाएगा वहां तक भेज दीजिए, नीचे जहां तक घूमेगा वहां तक घुमा दीजिए, फिर इधर जितना घूमेगा घुमा दीजिए, फिर इधर जितना घूमेगा घुमा दीजिए, फिर इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे ऐसे मूव करना है, ऊपर नीचे देखते हैं ना, तो ऐसे ऐसे मूव करना है, फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ओवरऑल टेन टाइम्स सब होना चाहिए, टेन टाइम्स ऊपर नीचे, टेन टाइम्स लेफ्ट राइट और टेन टाइम्स क्लॉकवाइज हो, होना चाहिए और टेन टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज। इससे क्या होगा, आपका आंख का जो रोटेशन क्षमता है वो बढ़ जाएगा। आंख जो दर्द देता है, स्क्रीन पर आप बने रहते हैं, आंख दर्द देता है वो खत्म हो जाएगा। किसी भी चीज़ को आप ज़्यादा देर तक देखने की जो क्षमता है वो ज़्यादा देर तक थोड़ा बढ़ जाएगा। तो साइको बहुत मदद करेगा, बहुत ज़्यादा मदद करेगा, ठीक है ना। और जब भी आप ऑनलाइन, दूसरा बात, ऑनलाइन या आप स्क्रीन पर पढ़ते हैं तो स्क्रीन रिफ्लेक्ट करता है लाइट आपकी आंखों पर, तब आप स्क्रीन को देखते हैं। तो कुछ अंधेरों में मत पढ़िएगा, या फिर आपका जो स्क्रीन का लाइट है इससे ज़्यादा लाइट आपका रूम का होना चाहिए, ताकि उसका स्क्रीन का लाइट पूरी तरह मेरे आंखों पर ना आए, समझ रहे हैं ना।
रिफ्लेक्ट होती रहेगी, जैसे मोबाइल के पीछे कोई रोशनी होनी चाहिए।
हाँ हाँ, तो थोड़ा कम आएगा लाइट। क्या सुमन जी नींद पुर गया?
नहीं नहीं सर, मतलब क्या वो ये ये है ना आपका करंट का ये देख रहे तो तो करंट का ये कंप्लीट नहीं होने के बाद आपका क्लास ज्वाइन नहीं कर पाए। थोड़ा साढ़े पाँच बजे से ज्वाइन हुआ, मतलब करंट का थोड़ा लेट हो गया।
हम्म हम्म। तो आई का एक्सरसाइज बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा, बहुत जरूरी है। ठीक है, आइए, कह रहा है क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, बोलिए इसका आंसर क्या होगा। एक बार हम पढ़ रहे हैं। वृत्ताकार पथ पर बिंदु ए से एक व्यक्ति चलना प्रारंभ करता है तथा पुनः वह बिंदु ए पर वापस आता है, आ जाता है, तो विस्थापन, वेग और दूरी ज्ञात कीजिए। बोलिए क्या होगा इसका आंसर। देखो
विस्थापन तो जीरो होगा सर।
देखो,
तो जीरो होगा ना।
बहुत सुंदर। बिंदु ए यहाँ है,
और
विस्थापन।
ए है और यहाँ से ये रोटेट होते हुए इस तरह रोटेट होते हुए कहता है क्या, चलना प्रारंभ करता है और पुनः बिंदु ए पर आ जाता है, पुनः बिंदु ए पर आ जाता है। तो विस्थापन क्या होगा,
जीरो।
जीरो।
जीरो होगा।
तो वेग क्या होगा?
ये भी जीरो होगा।
बहुत सुंदर, वेग क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि वेग बराबर क्या होता
जीरो।
जीरो।
है, विस्थापन बटा समय। विस्थापन ही मेरा जीरो निकला, समय से क्या लेना देना, जीरो होगा ना
जी सर।
जी। उसके बाद दूरी को बोलता है ना, उसके बाद क्या क्वेश्चन है, दूरी ज्ञात कीजिए, तो दूरी कितना होगा,
Two pi r.
बहुत सुंदर, टू पाई are. इस तरह से ना आपके एग्जाम में कुछ भी आपको उल्टा पुल्टा के जैसे तैसे पूछ सकता है, इसीलिए ना थ्योरी पर एकदम नजर को बनाए रखना है, कुछ भी हो जाए दिमाग से नहीं हटना चाहिए तो नहीं हटना चाहिए, ठीक है ना, बिल्कुल नहीं हटना चाहिए। आज हम लोग पढ़ेंगे टाइम ग्राफ, गति टाइम ग्राफ, गति विस्थापन क्या था, गति संबंधी ग्राफ जो आपका लुसेंट में है, क्या कह रहा है, गति संबंधी ग्राफ, संबंधी ग्राफ। तो इसमें दो ग्राफ को दर्शाया गया है, इसमें कितने ग्राफ को, दो ग्राफ को दर्शाया, ठीक है। एक तो पहला है आपका विस्थापन समय ग्राफ और दूसरा है वेग समय ग्राफ, ठीक है। पहला है आपका वो है विस्थापन समय ग्राफ, विस्थापन समय ग्राफ, दूसरा है आपका वेग समय ग्राफ, वेग समय ग्राफ, ठीक है। दो चीज को हमको पढ़ना है। विस्थापन समय ग्राफ से क्या मिलेगा बता सकते हैं कोई? विस्थापन समय ग्राफ से हमको क्या मिलेगा?
पहला है विस्थापन समय ग्राफ। इससे क्या मिलेगा?
वेग।
हाँ, कुछ बोले?
वेग।
सर वेग मिलेगा।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। विस्थापन समय ग्राफ, पहले हम लोग ग्राफ को निकालते हैं। हाँ, ये x होगा और ये y होगा, ये जीरो कर दिए। विस्थापन समय ग्राफ को समय हो गया यहाँ पे और यहाँ पर विस्थापन हो गया, यानी कि डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है, जिसको कि s से डिनोट करता है। देखिए ये सब तो हम लोग पढ़े हैं, ये सब लिखते तो कोई दिक्कत तो नहीं है, s और t ये सब। हाँ नहीं, देखो t जो है समय है, ये स्वतंत्र होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, इसीलिए इसको बेस में लिखा जाता है, एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस में लिखा जाता है, ठीक ना।
नहीं सर।
लेकिन क्या हुआ, चला गया, कोई आया था जो है नहीं चला गया, ऐसा तो नहीं होता, ठीक है ना। तो कहने का मतलब समय जो है वो इंडिपेंडेंट होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, इसीलिए इसको एक्स एक्सिस में लिखा जाता है और विस्थापन को वाई एक्सिस में लिखा जाता है। विस्थापन समय ग्राफ में जो आपका पहला आपका लूसेंट में दिया है उसको हम ना लेते हुए हम अपना एक एग्जांपल देते हैं आपको ऐसे, ठीक है। इसको मान लिया हम ए, ठीक है। अभी देखो ये एस है, एस है तो हम इसको अगर हम इस तरह से मिला देते हैं, इसको इस तरह से मिला दिया, कोई दिक्कत किन्हीं को?
नहीं सर।
ये टी है तो हम इसको टी वन नाम देते हैं, इसको टी टू देते हैं, इसको टी थ्री देते हैं, इसको टी फोर देते हैं। ये एस है तो इसको एस वन देते हैं इसको।
पर ये ग्राफ परवलयकार भी हो सकता है सर।
हाँ, क्या बोले
परवलयकार भी हो सकता है ग्राफ।
जी? क्यों नहीं होगा, बोलिए अंकित जी। कौन बोले? धनंजय जी।
हाँ, मैं बोल रहा हूँ।
हाँ बोलिए।
परवलयकार पूछ रहे थे सर, किस स्थिति।
पर परवलयकार किसको बोलते हैं, कैसा ग्राफ होना चाहिए, जवाब दीजिए हमको। हम लोग पढ़े थे पाथ जो है आपका प्रोजेक्टाइल मोशन का जो पाथ होता है वो कैसा होता है?
पैराबोलिक होता है।
अर्धवृत्ताकार।
परवलय होता है ना, ये परवलयकार बोलिए आप।
जी।
तो इस ग्राफ को भी हम परवलयकार दर्शा सकते हैं, क्यों नहीं होगा? अभी बताएंगे, सब बताएंगे। अभी अभी आ रहा है कोई, अभी इसका यही आया था उस टाइम लगता है। राकेश जी, राकेश जी कल ज्वाइन नहीं हुआ पाया था। पढ़ेंगे अभी हम लोग, परवलयकार होगा क्या होगा, ठीक है।
कल हुए थे सर हम।
हाँ
आज लेट हो गया है दस मिनट से।
हाँ, तो आपका लेट हुआ है, कौन है?
जी।
हाँ राकेश जी बोलिए।
नहीं सर, कल हम ज्वाइन हुए थे।
हाँ देखिए, आप कल ज्वाइन नहीं हुए थे ना
हम
कल?
जी हुए थे, मतलब लास्ट में है ना, वो साढ़े छह के बाद मेरा मोबाइल डिस्चार्ज हो गया था तो कट गया था।
हाँ ठीक है, आइए यहाँ पर समझते हैं। देखो एक बार थोड़ा सा हम जल्दी से इसको पलटा देते हैं। देखो आज हम लोग पढ़ेंगे गति संबंधी ग्राफ, जो हम लोग कल हम बताए थे। गति संबंधी ग्राफ में दो चीज पढ़ना है हम लोग को, एक तो विस्थापन समय ग्राफ पढ़ना है, दूसरा वेग समय ग्राफ पढ़ना है, ठीक है। तो विस्थापन समय ग्राफ में ये विस्थापन समय ग्राफ हुआ, तो यहाँ पर हम क्या किया, ये टी है। विस्थापन समय ग्राफ में क्या क्या चाहिए? विस्थापन चाहिए और समय चाहिए। क्या क्या चाहिए? विस्थापन और समय। तो विस्थापन को एस से डिनोट करते हैं, समय को टी से डिनोट करते हैं, ठीक है। टी को एक्स एक्सिस में लिखा जाता है, ये इंडिपेंडेंट होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, और एस को वाई एक्सिस में लिखा जाता है, ठीक है। अब टी को मैंने क्या किया है, डिवाइड कर दिया है, T one, T two, T three, T four. S को डिवाइड कर दिया है S one, S two, S three, S four, divide कर दिया है। अब मैं पूछूं, अच्छा ये ये कुछ ना कुछ थीटा बना रहा होगा ना,
जी सर।
ये कुछ ना कुछ थीटा बना रहा होगा एक्स एक्सिस के साथ, ठीक है। हम लोग टेंथ में पढ़ते थे <coughs> याद कीजिएगा, स्लोप क्या पढ़ते थे?
स्लोप।
इंग्लिश हिंदी में कहते हैं प्रवणता, प्रवणता क्या पढ़ते हैं? प्रवणता। इसी को हम लोग क्या करते हैं, स्लोप यानी प्रवणता को, यानी इसको हम डिनोट करते हैं थीटा से। हाँ अच्छा, यही चाहिए जी। स्लोप किसको बोलते हैं, प्रवणता किसको बोलते हैं? जो एक्स एक्सिस के साथ कौन बना रहा है, तो क्या बना रहा है, थीटा बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्लोप हमें मिलेगा वो किसका मिलेगा? अभी आप लोगों ने बोला है विस्थापन समय ग्राफ से हमको क्या मिलता है, वेलोसिटी,
बेग
वेग।
वेलोसिटी।
बेग मिलेगा,
तो स्लोप जो निकलेगा वो किसका निकलेगा?
बेग का।
वेग का निकलेगा, यानी वेलोसिटी का, वेलोसिटी यानी कि वेग का निकलेगा। कोई दिक्कत है यहाँ तक? यहाँ तक किन्हीं को कोई दिक्कत है? नहीं है। यानी स्लोप जो निकलेगा वो, यानी कि ये थीटा निकलेगा वो किसका निकलेगा? वेग का निकलेगा, यानी वेलोसिटी का निकलेगा। अच्छा, स्लोप का नाम लिए हम, जैसे स्लोप का नाम लिए तो स्लोप जो होता है वो क्या होता था, M two minus M one बटे N two minus N one, ऐसा कुछ होता था ना।
जी सर।
जी। यहाँ पर जो स्लोप होगा वो क्या होगा, Y two Y two minus Y one बटा X two minus X one. कोई दिक्कत?
नहीं सर।
वाई डायरेक्शन में क्या है, डिस्प्लेसमेंट है यानी एस है, तो मैं करूं S two minus S one बटा टी टू, इधर क्या है एक्स डायरेक्शन में क्या है, टी है, समय है, तो T two minus T one.
जी। टाइम।
कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई दिक्कत? तो ये जो स्लोप निकला ये किसका निकला, वेलोसिटी का निकला।
नहीं सर।
वेलोसिटी बराबर हो गया S two minus S one बटा T two minus T one. इसी को आप डेल्टा एस बटा डेल्टा टी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, समझ रहे हैं ना, कोई दिक्कत है?
नहीं।
अब देखो यहाँ पर कि अगर मैं इसका नाम रख दूं, अगर मैं इसका नाम रख दूं ए बी सी डी, इसको मैं क्यू कर देता हूं। हाँ, अगर मैं बोलूंगा कि ओ और ए, ओ और ए का स्लोप क्या होगा, ओ और ए का स्लोप क्या होगा, तो आप बोलेंगे क्या, देखो यहाँ पे S two minus S one, T two minus T one, यानी कि एस टू, एस टू कौन हो गया, एस वन हो गया, एस वन कौन हो गया, जीरो, यानी कि वो जो था विस्थापन उसका पहले जीरो था। देखिए ध्यान से सुनिएगा, जब वो जीरो सेकंड था, समय उसका जीरो था तो विस्थापन भी जीरो था। जब समय उसका टी वन हो गया तो विस्थापन भी एस वन हो गया, यानी कि जीरो समय पर जीरो विस्थापन था, उसने टी टी वन सेकंड के बाद उसका विस्थापन एस वन हो गया, ठीक है। तो यहां पर यह बताइए कि एस वन बराबर क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि वो जीरो सेकंड पे जीरो पे था। एस वन क्या होगा मेरा,
जीरो होगा। हाँ।
जीरो होगा, और एस टू क्या होगा, एस वन होगा,
एस टू एस वन होगा।
एस वन होगा। अरे जीरो सेकंड पे जीरो पे था, टी वन सेकंड बाद वो एस एस वन पे चला गया, तो एस वन क्या, एस क्या है, विस्थापन है, तो विस्थापन पहला विस्थापन क्या है वो जीरो है, दूसरा विस्थापन क्या है एस वन है। किन्हीं को कोई दिक्कत, हमको क्लियर बोलिए, नहीं होना चाहिए दिक्कत, हुआ है तो बोलिए नहीं।
नहीं।
नहीं सर नहीं।
अच्छा, अब टी वन का मैं अगर बात करूं, टी वन मेरा क्या होगा, जीरो होगा, जीरो सेकंड पे वो जीरो पे था, तो टी वन क्या होगा,
जीरो। हाँ।
ठीक है। और टी टू का अगर बात करूं तो क्या होगा, टी वन, टी वन होगा।
टी वन होगा।
अभी हम लोग को पता चल गया। अब अब जो हम बोले हैं ओ ए, ओ ए, ओ से ओ से ए तक, यहाँ ग्रा, ग्राफ पे देखिएगा, ओ से ए तक का मैंने सब कुछ लिख लिया है।
अब अब वेलोसिटी का आता है, ओ ए क्या निकलेगा, वेलोसिटी निकलेगा ना, यानी कि वेग निकलेगा। क्या निकलेगा, वेग। तो इतना से इतना तक अगर मैं वेग पूछूं आपसे क्या होगा, तो हम लोगों ने क्या पढ़ रहे हैं formula, S two minus S one. तो एस टू मेरा क्या है, एस है, वन क्या है, जीरो है, तो एस वन माइनस जीरो करूं मैं यहाँ, एस वन माइनस जीरो, उसी तरह यहाँ क्या होगा, टी वन माइनस जीरो, हमें क्या मिलेगा, एस वन बटा टी वन। इस तरह लिखिए या एस बटा टी लिखिए, है कि नहीं।
जी सर।
अच्छा, यहाँ तक क्लियर समझे सब? पहले हमको ही जवाब दीजिए, यहाँ तक यहाँ तक क्लियर समझे सब
जी सर।
जी सर।
हाँ सर, हाँ।
कि जी? देखिए मोबाइल रख के चला गया है, देखते हैं पढ़ाई कैसे होगा, सीरियस नहीं है। पप्पू मंडल
जी सर।
समझे ना?
सर थोड़ा थोड़ा सर।
थोड़ा थोड़ा, मैंने तो कुछ नहीं किया, जो दिया
जी सर। सर थोड़ा सा पढ़े नहीं है कभी सर ये सब।
आ, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं पढ़े तो कोई दिक्कत थोड़ी है। अभी यहाँ पे देखिए स्लोप कहता है, प्रवणता कहता है, ठीक है, कि अगर अपने लास्ट जो वैल्यू है उसको पहले वैल्यू से घटा करके, हाँ लास्ट जो वैल्यू है, हाँ यहाँ पे देखिए लास्ट जो वैल्यू है उसको पहले में घटा दिए, हाँ, और समय जो है लास्ट जो है, लास्ट समय जो है टी टू और टी वन जो भी हो, टी टू टी वन जो भी हो घटा दिए, तो हमको जो प्राप्त होगा वो स्लोप प्राप्त होगा।
जी सर।
अभी देखो इसको छोड़ दो, स्लोप भूल जाइए आप, वेग में आइए, वेग में आइए या त्वरण में आइए, एक्सेलरेशन में आइए। इसमें क्या होता था, v बटा टी होता त्वरण में, हम इसी को डेल्टा v भी लिखते हैं बटा डेल्टा टी भी लिखते हैं, कहने का मतलब v two minus v one बटा T two minus T one लिखते हैं। ये ये दर्शा रहा है कि वेग में जो परिवर्तन हुआ, ये नहीं पढ़ते हैं, वेग में परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं, ये नहीं पढ़ते हैं जी।
जी सर। जी सर।
तो वेग में जो परिवर्तन होगा, अब परिवर्तन हुआ तो कुछ समय में हुआ होगा, पहले कुछ समय और था, अब कुछ और हो गया,
जी सर।
वही चीज यहाँ है। तो यहाँ पे हमको त्वरण प्राप्त होता है। यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट में, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ से पहली बात तो क्लियर है, हम लोग डिस्प्लेसमेंट जब पढ़ रहे थे, जब हम लोग डिस्प्लेसमेंट पढ़ रहे थे यानी कि वेलोसिटी, सॉरी डिस्प्लेसमेंट नहीं वेलोसिटी पढ़ रहे थे, तो वेलोसिटी का आता है क्या, डिस्प्लेसमेंट अपन टाइम कर दो तो हमें हम निकल जाएंगे, वेग का आता है निकल जाएंगे, कोई दिक्कत है, ये तो हम लोग पढ़े हैं।
वेट। जी सर।
तो हम क्या किए हैं यहाँ पर, वेलोसिटी को क्या किए हैं, एस को क्या किए हैं, S two minus S one किए हैं बटा T two minus T one किए हैं। कहने का मतलब पहला उसका जो विस्थापन था वो जीरो था, मतलब कुछ भी विस्थापन नहीं था, व्यक्ति जब आप जहाँ बैठे हैं वहीं बैठे हैं। हाँ, उस समय आपका क्या समय, उसके अकॉर्डिंग समय क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए,
जी सर।
उसके अकॉर्डिंग समय क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। आपने कोई वर्क नहीं किया तो कार्य क्या होता है, जीरो होता है। ऊर्जा उसका जो आपने अगर कोई काम नहीं करेंगे तो वर्क क्या होगा, जीरो होगा।
उसी तरह हम पूछते हैं क्या आप अभी बैठे हैं तो आपका जो विस्थापन क्या है, कुछ समय के लिए जीरो है,
जी सर।
तो उस समय आपका समय भी आपका जीरो है विस्थापन के अकॉर्डिंग। लेकिन हम बोलेंगे क्या अभी आप अपने घर से जहाँ बैठे हैं वहां से बाथरूम चल जाइए, तो आपने कुछ ट्रेवल किए, यानी एस टू किए हैं कुछ, एस वन तो जीरो था, एस टू कुछ किए हैं आप, हाँ, जब सपोज एक्स कर लिया तो कुछ समय भी तो लगा होगा ना,
जी सर। जी सर। जी। जी सर।
वाई लग गया समय आपको घर बाथरूम जहाँ बैठे हैं वहां से घर जाने के लिए कुछ समय लग गया आपको, पहले समय जीरो था उस टाइम, कुछ समय लग गया। अब बोलेंगे क्या बताओ वेलोसिटी क्या होगा, वेलोसिटी क्या होगा, तो हम क्या करेंगे, S हाँ S two minus S one ना, S two minus S one, velocity हो त्वरण हो, इस सब चीज निकालने के लिए जो लास्ट वैल्यू है उसको पहला में घटाया जाता है, नहीं तो निगेटिव में चला जाएगा वो।
Zero minus x.
क्या होता है, लास्ट जो वैल्यू होता है उसको पहला में घटाया जाता है, तो S two minus S one बटा T two minus T one, समझे।
जी सर।
तो यही चीज किया है यहाँ पे, देखो यहाँ पे S two minus S one बटा T two minus T one. अब देखो यहाँ पे हम बोलेंगे क्या, ओ और ए का वेग क्या होगा, ओ और ए का वेग, तो ओ और ए के बीच में देखो यहाँ पे जब यहाँ पर बंदा था तो उसका डिस्प्लेसमेंट जीरो था, समय भी जीरो था उस टाइम, तो एस वन जीरो हो गया और टी वन भी जीरो हो गया। जब वो T one T one second तक चल, टी वन सेकेंड बाद या एस वन तक चला, जब वो एस वन तक चला तो कुछ ना कुछ समय लगा होगा, तो टी वन समय लग गया।
जी सर।
तो एस वन तक चला तो यानी एस टू बराबर क्या हो गया, एस वन हो गया,
जी सर।
और टी टू बराबर क्या हो गया, टी वन हो गया। तो उसी तरह हम घटा दिया S two minus S one, यानी कि एस टू मेरा क्या है, एस वन है, एस वन है, और एस वन क्या है, जीरो है, तो एस वन माइनस जीरो कर दिया हम यहाँ पे। देखो एस वन माइनस जीरो बटा टी वन माइनस जीरो बराबर ये आ गया। अभी देखिए, और अगर मैं बोलता कि ए और बी के बीच का, ए और बी के बीच का, तो बताइए क्या होगा, S two minus S one बटा
Sir S two minus S one by T two minus T one.
होगा कि नहीं होगा, ये बताइए। देखो अभी मैं बोलूँ आपको कि यहाँ से यहाँ से यहाँ का, यहाँ से यहाँ का वेग क्या होगा, मात्र इतना टा वेग बताइए आपको।
जी सर।
तो यहाँ पर जब थे आप, मतलब ये एस वन हो गया मेरा, और जब यहाँ पर आ गए आप, मतलब ये एस टू हो गया। जब आप यहाँ पर थे एस वन समय, एस वन विस्थापन था तो टी वन मेरा समय था। जब आप एस टू पे आ गए तो मेरा समय भी लग गया टी टू, तो क्या होगा S two minus S one बटा T two minus T one, क्या होगा ए बी का, ए बी के बीच का वेग क्या होगा, ए बी के बीच का वेलोसिटी क्या होगा, S two minus S one बटा T two minus T one. कोई दिक्कत? ये होगा। वेग किसमें निकलता है, मीटर पर सेकंड में।
अभी देखो आपका लूसेंट क्या कह रहा है। और एक चीज पहले यहाँ पे देखो, देखो यहाँ पे मैं दो ग्राफ लेता हूँ इस बार, ठीक है, दो ग्राफ लेता हूँ, एक्स वाई, एक तो इस तरह सुला दिए हम, इसको ए मान लिए, और एक इस तरह सुला दिया, इसको बी मान लिया। अब यहाँ पर ये जीरो हो गया, ठीक है, इसको मैं पाँच दस पंद्रह बीस, उसी तरह यहाँ पर पाँच दस पंद्रह बीस, ये जो है थीटा एंगल बनाएगा एक्स एक्सिस के साथ, ध्यान रखिएगा। अच्छा उसको हम लिखते हैं, ये भी थीटा एंगल बनाएगा, ये थीटा वन ले लीजिए, इसको थीटा टू ले लीजिए। हाँ ध्यान रखिएगा, स्लोप जो है, स्लोप जो है वो हमेशा हमेशा एक्स एक्सिस यानी एक्स अक्ष के साथ के साथ कौन बनाएगा बनाए बनाएगा, ठीक है। दूसरा बात, वो भी पॉजिटिव डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन में, समझ रहे हैं ना, डायरेक्शन में। तो कहने का मतलब आप x तो इधर भी है, x इधर भी है, है कि नहीं, x plus है इधर, x minus है। अगर मैं इसको दिखा दूं, होता है ना, प्लस फाइव है तो इधर माइनस फाइव माइनस दस माइनस पंद्रह होता है ना। तो आप उल्टा स्लोप नहीं बना सकते, इस तरह आप नहीं खींच सकते, ऐसे नहीं खींच सकते, ऐसे नहीं खींच सकते हैं। जब भी बनाएगा वो पॉजिटिव डायरेक्शन में बनाएगा, समझे ना,
जी।
ठीक है। अभी मैं पूछता हूँ कि बताइए, ये जो है अगर बोलेगा क्या इस जगह इसको टच कर रहा है, इस जगह कर रहा है, ये इस जगह कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है, ठीक है, ये भी यहाँ कर रहा है, यहाँ कर रहा है, यहाँ कर रहा है, ठीक है। अगर मैं इसके अकॉर्डिंग मिलाऊं इस रेखा को, देखो ये कहाँ मिलेगा, देखो यहाँ यहाँ पे मिला। अगर मैं इसके अकॉर्डिंग मिलाऊं, देखो ये कहाँ मिलेगा, पांच पर मिला पूरा पूरी, और ये यहाँ पर मिला। अगर मैं इसको मिलाऊं, देखो देखो यहाँ पे पांच पर मिला। अगर मैं इसको मिलाऊं, देखो यहाँ पे एक चीज आप लोग को दिख रहा है यहाँ पे कि जो ए है, ये ए है, इसका जो स्लोप बन रहा है वो बी के तुलना में छोटा बन रहा है। देखो बी खड़ा है तो वो ज्यादा ऊपर का वैल्यू को टच कर रहा है एस के डायरेक्शन में। ये क्या है, एस है, ये क्या है, समय है, ठीक है। कहने का मतलब ये जो है क्या कर रहा है, बी क्या कर रहा है, पहले एक एक ग्राफ समझते हैं। हाँ, बी क्या कर रहा है, बी और ए को मैं ऐसे लेता हूँ, ठीक है। ये एक्स है, ये वाई है। पहले ए लिया मैंने, ए को लिया, ठीक है। ये थीटा एंगल बनाया, ये जीरो है, ये पाँच दस पंद्रह, उसी तरह इधर पाँच पाँच दस पंद्रह, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये जो है इसको मैंने यहाँ पर कट किया, फिर यहाँ पर किया, यहाँ पर किया, फिर यहाँ पर किया। अभी देखो यहाँ पर जब कट हुआ है, इसको ऐसे मिलाओ आप, इसको ऐसे मिलाओ, फिर इसको इस तरह से मिलाओ, ठीक है। फिर इसको यहाँ पर कट हुआ है ना, इस तरह से मिलाओ, यहाँ से मिलाओ। देखो यहाँ पे अभी देखो हम लोग स्लोप बराबर क्या पर हैं, वेग बराबर क्या पर हैं, S two minus S one बटा T two minus T one, यही पर है ना। हाँ
जी सर।
जी
जी, यही फॉर्मूला हुआ आपका, ठीक है ना, स्लोप। तो अभी बताओ एस वन मेरा क्या होगा, एस वन मेरा क्या होगा, एस वन मेरा क्या हुआ, जीरो होगा। अगर मैं इस दोनों के बीच का पूछूं, अगर मैं इसको ए नाम दे दूं, इसको बी नाम दे दूं, इसको सी और इसको डी, ठीक है, और ओ और ए के बीच का मैं पूछूं, तो इस दोनों के बीच का व्यक्ति था पहले जीरो पे, तो एस वन जीरो हो गया मेरा।
जीरो होगा,
अब एस टू मेरा क्या होगा, एस टू वो वो यहाँ आया, पांच नहीं होगा, देखो यहीं पे टच कर रहा है, पांच तो ऊपर है, देखो यहीं पे टच कर रहा है।
पाँच होगा।
और इसको मैं डिवाइड कर देता हूँ, इसको दो, इसको दो मान लेता हूँ, ये तीन मान लेता हूँ, फिर ये पांच, ठीक है, तो ये दो पर हो गया, ठीक है।
जी जी
उसी तरह यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर ये पांच पर टच कर रहा है, किस पे कर रहा है, पांच पर कर रहा है। तो तो टी वन जो होगा वो क्या होगा मेरा, पहले जीरो सेकेंड पे था ना,
जी
जी सर।
जीरो होगा। टी टू मेरा क्या होगा, पांच पे आ गया ना, ये तो समय है, ये विस्थापन है, तो जीरो सेकेंड पे जीरो पे था, जीरो सेकेंड पे वो जीरो पे था, पांचवा सेकेंड में वो कहाँ चला गया, दो पे चला गया, पांचवा सेकेंड में, यानी टी टू जो गया वो पांच हो गया।
पाँच।
अब देखो फॉर्मूला से आओ, देखो v बराबर था S two minus S one है, एस टू मेरा क्या है, टू है, माइनस एस वन क्या है, जीरो है, बटा T two, T two minus T one, T मेरा क्या है, टी टू मेरा क्या है, पांच है, टी वन क्या है, जीरो है, तो वेलोसिटी हम लोग क्या मिला, टू बटा पांच मीटर पर सेकेंड, क्या मिला, दो बटा पांच मीटर पर सेकेंड।
दो है सर। zero. पाँच।
लेकिन लेकिन अगर मैं अब देखना इसी में दूसरा हम ग्राफ डालते हैं, इसी में दूसरा ग्राफ इस तरह से, जो मैंने बी डाला था वहां पर बी को डाला था इस तरह से। अब बताइए अगर मैं इसको टच करा दूं, देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर, यहाँ पर, तो ये पांच और पांच को टच किया, इस तरह से टच कर रहा है, यानी कि ए के तुलना में ए के तुलना में बड़ा वैल्यू टच कर रहा है, बी को कर रहा है ना। ए छोटा वैल्यू को टच कर रहा था, बी से बड़ा वैल्यू को टच कर रहा है, बी से बड़ा वैल्यू को टच कर रहा है, नहीं कर रहा है?
जी हाँ,
हाँ कर रहा है। तो ए क्या किया, अभी देखो यहाँ पर बी जो टच किया है वो एस वन है, एस वन तो मेरा जीरो है, एस वन मेरा जीरो है, और एस टू मेरा क्या हो गया, पांच को टच किया तो एस टू क्या हो गया, पांच हो गया मेरा। टी वन मेरा जीरो और टी टू जो है वो पांच को टच कर रहा है, इधर पांच को कर रहा है, तो क्या होगा, वेलोसिटी बराबर क्या होगा, S two minus S one, S two मेरा क्या है पांच है, एस वन मेरा क्या है जीरो है, बटा टी टू मेरा क्या है पांच है, टी वन क्या है मेरा जीरो है, तो कट के क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, वन मीटर पर सेकेंड। तो देखो वन मीटर पर सेकेंड ज्यादा है कि टू बटा पांच मीटर पर सेकेंड ज्यादा है, वन मीटर पर सेकेंड ज्यादा है ना।
वन सेकंड ज्यादा है। हाँ।
आप इन चीजों से एक चीज एहसास हुआ आप लोग को कि जिसका स्लोप ज्यादा, देखो यहाँ पे एफ वाई, हाँ देखो ये है और ये है, ये ए है ये बी है।
उसका वेग ज्यादा।
सर एक मिनट, पिछला स्लाइड लाइए तो।
हाँ लाइए बोलिए,
सर जो एस वन है तो फाइव ना है, तो आप यहाँ जीरो कैसे लिख दिया?
एस वन मेरा फाइव कहाँ है, देखो यहाँ पे,
जे रेड कलर से जो ऐसे किया तो फाइव को टच कर रहा है ना।
यहाँ पे
जी।
हाँ तो एस वन नहीं है, ये एस टू होगा ना, एस वन तो मेरा जीरो है।
एस वन जीरो को माने ही।
यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे देखना एक्स वाई, देखो इस तरह से इसको मैंने मिला दिया, ठीक है। ये जीरो है, ये पाँच है, ये पाँच है। जीरो सेकेंड पे वो जीरो पे था, तो जीरो सेकेंड पे जीरो पे था, जीरो सेकेंड पे वो जीरो पे था, जीरो सेकेंड पे वो जीरो पे था, यानी कि समय जीरो था, डिस्प्लेसमेंट भी जीरो था।
हम्म,
फिर देखो अगले पांच सेकेंड में, इधर से क्या है समय है ना, अगले पांच सेकेंड में, पांच सेकेंड में यानी टी टू जब पांच हुआ तो पांच पे चला गया, इधर देखो पांच पे चला गया, तो एस टू भी पांच हो गया, एस टू है पांच, एस वन जीरो मेरा, वही चीज है यहाँ पे, एस वन मेरा जीरो है, एस टू मेरा पांच होगा। ये अभी भी नहीं हुआ डाउट क्लियर तो बोलिए।
नहीं सर समझ गए।
कहने का मतलब पहला जो वैल्यू रहेगा वो अकॉर्डिंग ग्राफ अकॉर्डिंग, अगर आपका यहाँ से जा रहा है जीरो जीरो से अगर ग्रा, ग्राफ खींचा हुआ है यहाँ से, तो पहला वैल्यू हमेशा जीरो रहेगा, एस वन भी जीरो रहेगा, टी वन भी जीरो रहेगा, एस टू बदल जाएगा और टी टू बदल जाएगा, ठीक ना।
और इसको मिटाते हैं, हाँ, इसका जरूरत नहीं तुमको। तो कहने का मतलब जिसका स्लोप ज्यादा, हाँ देखो ये भी थीटा बना रहा है, ये भी थीटा बना रहा है, ऐसे भी दिख रहा है, ऐसे भी दिख रहा है, किसका थीटा बड़ा दिख रहा है, बी का दिख रहा है ना एक्स एक्सिस के साथ, ए का क्या
जी सर।
जी सर।
दिख रहा है, छोटा दिख रहा है। तो हम लिखते हैं नोट के रूप में यहाँ पर, जिसका स्लोप ज्यादा उसका वेग ज्यादा।
ज़्यादा।
बी नंबर, जिसका स्लोप कम उसका वेग कम। तो बताइए, अगर कहेगा आपका जो लुसेंट कह रहा है कि दो कार है, कार ए और कार बी, ठीक है, कार है दो कार, दो कार, कार है, कार ए और कार बी, हाँ फिगर दे देगा, फिगर दे देगा बी और ए, और ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई, ये हो गया समय, ये हो गया डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, इस तरह से। हाँ दो कार, कार ए और कार बी, हाँ क्या लिखा है इसमें, हाँ एक समान वेग से गति कर रहा है, कार ए और कार बी एक समान वेग से गति कर रहा है, कर रहा है, तो किसका वेग ज्यादा होगा, बोलिए,
कार बीस।
बी का।
ज्यादा होगा। अब ऐसे सवाल में फंसना नहीं है, हमको दिख रहा है ए का जो स्लोप है वो छोटा है एक और बी की तुलना में, देखो बी का स्लोप बड़ा है, तो बी का जो वेग होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा
ज़्यादा।
ज्यादा होगा।
ए से, ठीक है, ये हो गया। अब देखो ये तो क्लियर हो गया। अभी अपने जैसा कि क्या आ रहा है, अभी नींद खुल रहा है, देखो साहिल क्या समझेगा, ग्राफ बहुत जरूरी था, ग्राफ और स्लोप से पढ़ना बहुत जरूरी था, बहुत जरूरी था। अभी आपने बोला कि परवलय परवलयकार भी हो सकता है, ठीक है, परवलयकार के पर आते हैं हम, ठीक है। देखो ग्राफ कई तरह के हो सकते हैं, ऐसे भी हो सकते हैं, परवलयकार है, ऐसे भी दर्शा सकते हैं, ग्राफ को आप ऐसे भी दर्शा सकते हैं, ग्राफ को आप ऐसे भी दर्शा सकते हैं, ग्राफ को आप ग्राफ को आप ऐसे भी दर्शा सकते हैं, ऐसे भी दर्शा सकते हैं। कई तरह के ग्राफ होते हैं, ठीक है। इसमें हमेशा आपको ये जो चीज हम बताए अभी शुरू में, ये जो पकड़ने के लिए जो बताए हैं, इसको हम तोड़े हैं, इसी के अकॉर्डिंग हमको देखना पड़ेगा। अभी जब हम पढ़ेंगे तो इसमें पता चलेगा, ठीक है ना। इन सारे ग्राफ के बारे में थोड़ा थोड़ा हम बताएंगे, ठीक है। अभी देखो ये जो ग्राफ होता है, ठीक है, ये जो ग्राफ है आपका, इसमें पहले हम ना त्वरण को पढ़ लेते हैं, तब हम तब इसको पढ़ेंगे। पहले इसको त्वरण को पढ़ लेते हैं, तब इसको इस पर हम आएंगे, ठीक है। उसके बाद है दूसरा आपका वेग समय ग्राफ। वेग समय ग्राफ से क्या मिलेगा हमको?
सर त्वरण मिलेगा।
वेग समय ग्राफ, ग्राफ से हम लोग को त्वरण मिलता है। क्या मिलता है? त्वरण मिलता है। यानी कि एक ग्राफ है वेग समय ग्राफ, यहाँ पर क्या क्या आएगा? समय आएगा और ये वेग आएगा, वेलोसिटी आएगा। क्या आएगा? वेलोसिटी आएगा, ठीक है। तो वेग समय ग्राफ में जो इसने दर्शाया है, दो दो लिया, एक समान गति और एक समान त्वरित गति, ठीक है। तो एक समान गति अगर लेंगे तो एक समान गति लेते हैं, नहीं तो हम अपना अपना फंडा देते हैं पहले, ठीक है। चलो वेग समय ग्राफ में देखो क्या होता है। ऐसे एक हम ले लिए, इसको क्यू दे दिए, ये ओ, ठीक है। वेग समय ग्राफ से हमको क्या मिलता है? वही स्लोप, तो आप स्लोप तो समझ गए ना। वेग समय ग्राफ में वेग समय ग्राफ में हमको त्वरण मिलता है। क्या मिलता है? त्वरण, जिसको हम एक्सेलरेशन कहते हैं, ठीक है। इसमें हो जाएगा, क्या हो जाएगा? Y two minus y one बटा x two minus x one. तो वाई डायरेक्शन में क्या है? वेग है ना, तो v two minus v one, कोई दिक्कत? यहाँ पर क्या है? समय है, t two minus t one, कोई दिक्कत?
नहीं सर।
यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं हुआ। जो हमने पहला में किया था वही किए थे। अब इसको हम करते हैं, थोड़ा तोड़ देते हैं इसको, हम यहाँ पे कुछ नहीं करते, हम दूसरा फिगर लेते हैं। एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ठीक है। इसको हम तोड़ देते हैं पाँच दस पंद्रह, इसको भी तोड़ देते हैं पाँच दस पंद्रह। ग्राफ को समझना हो तो उसको तोड़ दीजिए। देखो ये पॉइंट ए मान लेते हैं इसको, हम इसको पॉइंट ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं और इसको सी मान लेते हैं। पॉइंट ए को मिला देते हैं इस तरह से कुछ, पॉइंट बी को मिला देते हैं इस तरह से कुछ, पॉइंट सी को मिला देते हैं इस तरह से कुछ, ठीक है। कहने का मतलब ये सबको जो है ना बराबर वाली संख्या को टच कर रहा है, पंद्रह यहाँ, ठीक है।
इस तरह से मिला दिया। अब देखो वेग, यानी वेग बराबर हम लोग क्या पढ़े हैं, वाई टू, वाई नहीं लिखते हैं, सीधा भी लिखते हैं,
V one minus V two.
वेग वेग नहीं होगा, एक्सेलरेशन, हाँ एक्सेलरेशन त्वरण बराबर क्या पढ़े हम लोग, V two minus V one बटा T two minus T one, ठीक है।
जी।
तो इसको ए बी सी है, तो अगर इसको जीरो नाम दिया है, ओ नाम दिया, ओ और ए, ओ और ए के बीच का जो त्वरण होगा वो क्या होगा, ओ और ए के बीच का जो त्वरण होगा वो क्या होगा, five minus zero,
Zero.
Five minus zero by five minus zero.
five minus zero cut के क्या आएगा, one metre per second square. कोई दिक्कत किन्हीं को तो बोल सकते हैं, जो डिस्प्लेसमेंट में था, जो आपका वेग में था, वही चीज यहाँ भी है। कोई दिक्कत किन्हीं को
नहीं सर।
नहीं सर।
नहीं है ना? अब होगा तो बोलिएगा। अभी देखो हम ओ ए से निकल गए हम, अब आ जाओ ए और बी के बीच, ए और बी के बीच, ए और बी के बीच का जो एक्सेलरेशन होगा वो क्या होगा, देखो ए और बी के बीच, ए ओ और ए में मेरा जो था जीरो सेकंड पे जीरो पे था, अगले पांच सेकंड में पांच पे चला गया। अब मैं पूछ रहा हूँ ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में तो जो मेरा ये है वेलोसिटी है वो पहला फाइव है, अगला वेलोसिटी मेरा क्या हो गया दस हो गया। पांच सेकंड में देखो यहाँ पांच सेकंड में पांच पे था, दस सेकंड में वो दस पे चला गया, तो क्या हो गया V two minus V one बटा T two minus T one, दस माइनस पांच बटा दस माइनस पांच। कोई दिक्कत?
नहीं सर।
नहीं सर।
सब कोई बोलिए, इसको भूल जाओ आप, यहां से आओ ए और बी के बीच, हम ए और बी के बीच कर लिए हैं, ठीक है। यानी पांच सेकंड में यहाँ पे देखो पांच सेकंड में वो पांच पे था, जब इधर चला समय जब बढ़ा उसका दस सेकंड में तो ये कुछ विस्थापित भी हो गया, यानी दस मीटर विस्थापित हो गया या दस मीटर दूरी तय कर लिया।
जी सर।
तो क्या हो गया, ये हो गया मेरा we to, ये हो गया we one, ये हो गया मेरा टी टू, ये हो गया टी वन। कोई दिक्कत? हम घटा दिए तो क्या होगा, कट के वन आ जाएगा, one metre per second square. उसी तरह जब आप निकालोगे बी और सी के बीच का, देखो वही होगा, पंद्रह में दस जाएगा पांच और पंद्रह में दस जाएगा पांच, पांच बटा पांच, यानी बी सी भी क्या दे रहा है हमको one metre per second square दे रहा है ना, दे रहा है
जी सर।
जी।
दे रहा है। तो ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमसे क्या कहता है, त्वरण कहता है। इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है आपके आपसे कि पहला क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हमको क्या मिलता है, या वेग समय ग्राफ, वेग समय समय ग्राफ ग्राफ से क्या मिलता है, क्या मिलता है। ऑप्शन देगा ये नंबर वेग, दूसरा देगा त्वरण, तीसरा देगा विस्थापन या चाल दे देगा, चाल देगा, चौथा देगा नन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या मिलता है बताइए वेग समय ग्राफ से?
त्वरण मिलेगा।
त्वरण मिलेगा। क्या मिलेगा? त्वरण मिलेगा। उसी तरह उसी तरह दूसरा क्वेश्चन करेगा कि विस्थापन समय ग्राफ, विस्थापन समय ग्राफ, समय ग्राफ से क्या मिलता है, क्या मिलता है।
तो
इसीलिए बोलते हैं थ्योरी पढ़ने के लिए। आप समझ में आ रहा है क्या बोलते हैं थ्योरी पढ़ने? चिल्ला चिल्ला के हम एक एक वीडियो में बोलते हैं, यूट्यूब पे एक एक वीडियो में बोलते हैं अरे थ्योरी पढ़ो थ्योरी पढ़ो।
वेग।
लड़का लोग इतना हरामी है, कमेंट करेगा थ्योरी क्या होता है। हम्म विस्थापन समय ग्राफ से क्या मिलता है? दे देगा त्वरण,
बेग।
वेग, चाल, डीम दे देगा ना, क्या मिलेगा?
बेग।
वेग मिलेगा। ठीक है, ये तो हो गया आपका। और बाकी देखो सब एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी दे सकता है आपको, कुछ इस तरह से वैल्यू दे देगा, पूछेगा क्या ओ और ए के ओ और ए के बीच का त्वरण क्या होगा, या पूछेगा क्या ए और बी के बीच का त्वरण क्या होगा, या पूछेगा क्या बी और सी के बीच का त्वरण क्या होगा, तो आप निकाल सकते हैं ना,
जी।
निकाल सकते।
जी सर।
उसी तरह विस्थापन में दे देगा वो, उसी तरह विस्थापन में दे देगा। अभी जो हम पढ़े हैं, बोलेगा क्या ओ और ए के बीच का विस्थापन क्या होगा, सॉरी विस्थापन नहीं वेग, विस्थापन समय ग्राफ देगा तो वेग पूछेगा, बोलेगा क्या ओ और ए के बीच का विस्थापन वेग क्या होगा, बी और सी के बीच का वेग क्या होगा, बी ए बी के बीच का वेग क्या होगा। इस तरह से वो कुछ भी पूछ सकता है। तो इसीलिए थ्योरी जब पढ़ेंगे ना, माए बाप दादा नाना काका दादा जो पूछेगा, पुप्पा जो पूछेगा हम बताएंगे उसको। दूसरा बात देखो यहाँ पे, अभी देखो वो समझ गए। अभी आपका अच्छा एक चीज यहाँ पे बताइए, यहाँ पर जो हो रहा है आप देख रहे हैं हर जगह जो मेरा रिजल्ट आ रहा है वो वन मीटर पर सेकंड मिल रहा है, वन मीटर पर सेकंड मिल रहा है, वन मीटर पर सेकंड मिल रहा है। मेरा जो त्वरण मिल रहा है वो वन मीटर पर सेकंड मिल रहा है, हर जगह मिल रहा है ना।
जी।
तो इसको हम बोलेंगे एक समान त्वरण। क्या बोलेंगे?
एक समान तो
एक समान त्वरण ग्राफ। ग्राफ बोलेगा क्या, देखो क्वेश्चन कैसे पूछेगा, क्वेश्चन कैसे पूछेगा, निम्न में से कौन सा ग्राफ एक समान त्वरण ग्राफ समान त्वरण ग्राफ है? इनमें से कौन सा ग्राफ एक समान त्वरण ग्राफ है? Option number one X Y, option number B, option number C, option number D. बोलिए कौन सा ग्राफ एक समान त्वरण ग्राफ है?
शशि।
सी है, क्योंकि ये जब भी जब भी ध्यान से सुनिए, जब भी हाँ इसको हम नोट कर देते हैं, नोट में लिख देते हैं, नोट में लिख देते हैं। देखो यहाँ पे जब भी सरल ग्राफ, सरल रेखा जो कि एक्स एक्सिस के साथ कुछ ठिठा बनाते हुए आगे की ओर बढ़ता है, तो वो ग्राफ जो होगा एक समान त्वरण ग्राफ होगा। हाँ, जब कोई ग्राफ एक्स एक्सिस एक्सिस के साथ के साथ कुछ कोण कुछ कोण बनाते हुए, हाँ एक्स एक्सिस के साथ कुछ कोण बनाते हुए सरल रेखा के रूप में आगे की ओर बढ़ता है, सरल रेखा के, ये सब एक्चुअली हमको लिखना नहीं चाहिए, हम लिख देते हैं, आप लोग के पास रहेगा थोड़ा सा, के रूप में आगे बढ़ता है बढ़ता है तो ग्राफ ग्राफ जो है वो क्या होगा, हो गया बीमारी, फिर इसको हो गया बीमारी, बीमारी चालू हो गया। तो ग्राफ जो ग्राफ जो होगा वो क्या होगा, एक समान एक समान त्वरित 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 ग्राफ होगा।
बंद कर करके फिर से चला।
ठीक है, फिगर समझ गए ना, इस सब का जरूरत नहीं है, फिगर आप समझ गए काफी है, ठीक है ना, फिगर समझना बहुत जरूरी था। क्लियर। अभी देखो यहाँ पे आपका एवोल्यूशन में दो भाग में इसको डिवाइड किया है। एक तो हम बता दिए एक समान त्वरित ग्राफ क्या होता है, अब कहेगा एक समान गति, देखो एक समान गति ग्राफ क्या होता है, एक समान एक समान गति गति ग्राफ, एक समान गति ग्राफ। जब एक अभी आ रहा है, अभी आ रहा है, देखो अभी आ रहा है, क्या समझेगा, ग्राफ सीधा सीधा आउट हो जाएगा। देखो एक समान गति ग्राफ में क्या होता है, एक समान गति ग्राफ में क्या होगा, एक्स है वाई है, ठीक है, जीरो है, फाइव है, टेन है, पंद्रह है, पंद्रह है, ठीक है, उसी तरह यहाँ फाइव है, टेन है, पंद्रह है, ये वेलोसिटी है, ये समय है, ठीक है। एक समान गति ग्राफ में समान गति ग्राफ, ध्यान से सुनना, कोई बंदा पांच सेकंड में वो पांच पर था, ध्यान से सुनना, पांच सेकंड में वो पांच पर था, अगले दस सेकंड में वो दस पांच पे ही रहा, अगले पंद्रह सेकंड में भी वो पांच पे ही रहा। कहने का मतलब आप जो अभी बैठे हो, सीधा सीधा अगर मैं बोलूं तो आप जहां बैठे हो समय क्या हो रहा है, देखो समय तो भाग रहा है ना। आप क्या बजे बैठे थे, छह बजे बैठे थे, बज रहा है कितना, सात, वहीं बैठे हैं आप, तो आप वहीं पे बैठे हैं। कहने का मतलब देखो आपका समय बढ़ रहा है, यहाँ देखो, यहाँ ध्यान से देखो, समय तो बढ़ रहा है, बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? समय बढ़ रहा है ना जी, लेकिन आप बैठे कहाँ हैं? पांच मीटर पे थे ना, उसी जगह आप खड़े हैं। एगो ब्रश लिए हैं, रोड पे कर रहे हैं, एक घंटा से बर्फ कूच रहे कूच रहे कूच रहे हैं, घड़ी देखे अरे छह बजे ही आए थे, आठ बज गया, मतलब समय तो भाग गया ना, समय भाग गया, समय की ओर भाग गए आप, लेकिन आपका विस्थापन वही है, आप वहीं पर है। इसको मिलाओ, देखो वहीं पर है आप, है कि नहीं है? तो इसको बोलते हैं एक समान ग्राफ बोलते हैं, एक समान वेग ग्राफ बोलिए या एक समान वेग ग्राफ।
जी।
हाँ, तो एक समान वेग ग्राफ यानी कि इसमें जो त्वरण होगा वो उत्पन्न नहीं होगा। त्वरण त्वरण वेग से हमको क्या मिलता है? त्वरण ही मिलता है ना। तो त्वरण जो है, त्वरण उत्पन्न उत्पन्न नहीं होगा, क्योंकि त्वरण क्या कहता है, त्वरण क्या कहता है, त्वरण क्या कहता है? वेग में परिवर्तन।
वेग के परिवर्तनीय दर को त्वरण कहते
वेग में परिवर्तन हो रहा है क्या? देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, पांच जीरो सेकंड में वो कहाँ था? पांच पे था। जीरो सेकंड में वो पांच पर था, तो जीरो सेकंड में वो पांच पर था। तो भैया मैं इसको आगे स्लाइड में जाता हूँ। देखो जीरो सेकंड में, यानी जीरो सेकंड में वो कहाँ था? पांच पर था ना
हैं। जी।
जी। अगले पांच सेकंड में वो कहाँ है? पांचे पर है। पांच सेकंड में वो कहाँ है? पांचे पर है,
पाँच।
पांच पर ही है। हाँ, कहाँ उल्टा पुल्टा लिख दिया। पांच सेकंड में वो पांच पर चला गया, यानी टी टू जो है वो पांच हो गया, और और एस एस टू जो है वो क्या हो गया? पांच हो गया। जीरो सेकंड में वो पांच पर था, पांच सेकंड में भी वो पांच ही पर है। तो देखो एक्सेलरेशन क्या होगा? V two minus V one, V two minus V one, ये वेग है ना, ये वेग है ना जी, वेग समय ग्राफ है ना,
जी।
वेग समय ग्राफ है ना। उल्टा पुल्टा क्यों हो गया मेरा?
जी सर।
तो वेग समय ग्राफ है, तो एस के जगह हम we one करते हैं और एस टू के जगह we to करते हैं। हाँ देखो V two minus V one बटा T two minus T one. बताओ we to मेरा क्या है? पांच है। We one मेरा क्या है? पांच है। क्या है? पांच है। टी टू मेरा क्या है? पांच है। टी वन क्या है मेरा? जीरो है। अब बताओ पांच में पांच जाएगा, जीरो बटे पांच बराबर क्या मिला? Zero metre per second square. तो त्वरण जो होगा उसमें उत्पन्न नहीं होगा। क्या होगा? त्वरण उत्पन्न नहीं होगा। आप कहता है यदि कोई वस्तु एक समान गति कर रही है तो उसका वेग नियत रहता है, नियत होगा, तब वेग समय ग्राफ एक सरल रेखा होगा जो समय अक्ष के साथ समांतर होगा। कह रहा है आपका यहाँ पे, अब तो क्लियर हो गया सब कुछ, सब कुछ क्लियर हो गया।
ये डबल लेयर नहीं हो गया है, ऐसा नहीं लगता है इस पर हम कुछ चढ़ गया है, ऊपर नीचे हो गया है।
जी सर, हो थोड़ा हुआ है।
इसमें डबल लेयर क्यों हो गया? एक बीच का जो है ना, इस पर चढ़ गया एक लेयर, एक लेयर यहाँ खाली चल दिख रहा है हमको, पता नहीं ऐसा कैसे हो गया, कुछ इसमें उल्टा पुल्टा हो गया। देखो फिर से हम ग्राफ बनाते हैं, ध्यान से देखो। एक्स है वाई, यही ग्राफ बना था ना, हाँ यही ग्राफ बना,
जी।
जी सर।
हाँ। तो कहने का मतलब कहेगा कि जब एक समान ग्राफ हो, एक समान गति का जो ग्राफ होगा वो कहता है क्या एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल होगा, समानांतर होगा, समांतर होगा, ठीक है। लेकिन समांतर तो होगा लेकिन एक्स एक्सिस के साथ में कुछ एंगल नहीं बनाएगा। कुछ एंगल बना रहा है क्या? हम क्या बोले, एंगल बनाएगा तो इस तरह से बनाएगा, इस तरह जाएगा, इस तरह बनाएगा, इस तरह जाएगा, इस तरह बनाएगा, या ऐसे आएगा या ऐसे आएगा तो यहाँ पर बनाएगा। लेकिन एंगल बना रहा है क्या? ये नहीं बना रहा है, एंगल ये नहीं बना रहा है, ठीक ना। एक्स एक्सिस के साथ कौन नहीं बनाएगा, कौन नहीं बनाएगा। देखो अभी देखो, एक समान वेग ग्राफ को अगर पहचानना हो, एक समान समान वेग ग्राफ को अगर पहचानना हो तो वो क्या होगा, एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल होगा। एक्स एक्सिस के साथ, इंग्लिश पे मेरा जो है ना थोड़ा वर्ड गलत हो सकता है, पैरेलल होगा, ठीक है, पैरेलल होगा। कोई दिक्कत है?
नहीं।
और ओवरऑल बोलिए, सबको समझ में आ रहा है?
जी सर।
दस कैंडिडेट हैं, आठ कैंडिडेट हैं, हमको छोड़ के सात ही कैंडिडेट है। क्लियर है ना? जो शुरू से जुड़े हैं क्लियर है ना?
जी सर।
हाँ, जो अभी आए हैं,
जी।
जी सर।
हाँ जाकिर हुसैन जी, नींद पूरा हो गया? हम साढ़े चार बजे जग गए, बताइए। ठीक है, एक समान वेग ग्राफ जो होगा वो एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल होगा। दूसरा बात, दूसरा बात ये पॉइंट करने वाली बात है, ठीक है। दूसरा बात, इसमें कोई त्वरण नहीं होगा, ध्यान से सुनिएगा, इसमें कोई त्वरण नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्यों? क्योंकि उसके वेग में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है। हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है।
नहीं सर।
नहीं।
अरे ये ऐसा क्यों हो रहा है? इसमें कुछ लिखा नहीं है, ये यहाँ आ रहा है।
यहाँ आ रहा है, ये हर जगह आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है और ये मीट नहीं रहा है, ये मीट नहीं रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ, प्रत्येक एक स्लाइड के बाद ये आ रहा है, पता नहीं कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। ठीक है, दूसरा बात क्या था, इस पे भी ओवरलैप हो गया ना, अभी तो हम लिखा है समान वेग ग्राफ
जी थोड़ा।
सर वही स्लाइड है।
जो होगा वो कुछ ना कुछ कौन बना, नहीं बनाएगा, एक्सिस के साथ पैरेलल होगा, तो अभी तो लिखा हम, ये भी तो ओवरलैप हो गया, ठीक है ना। तो वेग समय ग्राफ में हम लोग क्या पढ़े थे, वेग समय ग्राफ में अभी हम लोग का जो ये ग्रा, ग्रा हाँ ये ग्राफ है, ठीक है, ये जो है एक्स एक्सिस के साथ क्या होगा, पैरेलल होगा, तो एक समान वेग ग्राफ बोलेंगे उसको, एक समान गति बोलेंगे, हाँ एक समान एक समान गति ग्राफ, ठीक है, या कांस्टेंट कांस्टेंट वेलोसिटी वेलोसिटी बोलेगा निम्न। हाँ, अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें कोई त्वरण उत्पन्न नहीं होगा, इसमें कोई त्वरण उत्पन्न नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है, इसमें कोई त्वरण उत्पन्न नहीं होगा। दूसरा बात देखो, पूछेगा क्या, निम्न में से निम्न में से कौन सा ग्राफ, हाँ कौन सा ग्राफ त्वरण को त्वरण को नहीं दर्शा रहा है, दर्शा रहा है, किस ग्राफ में त्वरण उत्पन्न नहीं हो रहा है, या क्वेश्चन करेगा, हाँ, या किस ग्राफ में किस ग्राफ में त्वरण उत्पन्न नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, ग्राफ देगा आपको इस तरह से, B number, C number, इस तरह से कुछ देगा, डी नंबर देगा ना। तो किस ग्राफ में त्वरण उत्पन्न नहीं हो रहा है बताइए?
सर सी में।
सी में पकड़ने के लिए क्या, सी में पकड़ने के लिए हम क्या बोले हैं, वो ग्राफ जो होगा जो त्वरण उत्पन्न नहीं करेगा वो एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल होगा।
सी में।
दूसरा बात, वो कुछ एंगल नहीं बनाएगा।
जी सर।
देखो ये कुछ ना कुछ एंगल बना रहा है, देखो कुछ ना कुछ एंगल बना रहा है। अगर इसको भी मिलाएंगे तो यहाँ पे भी कुछ कुछ एंगल बन रहा है, ये भी कुछ एंगल बनाएगा, लेकिन पैरेलल ग्राफ जो रहेगा वो कुछ एंगल नहीं बनाएगा एक्स एक्सिस के साथ। दूसरा जिसमें त्वरण उत्पन्न नहीं होगा उसमें कोई एंगल नहीं बनाएगा, और दूसरा वो जो होगा एक्स एक्सिस के साथ पैरेलल होगा। समझे ना?
जी।
आप देखिए आपका जो क्या बोलते हैं लुसेंट में जो ग्राफ था आपका ग्राफ खत्म हो गया, इसमें कुछ ज्यादा था नहीं। अभी आप आते हैं पैरेललोग्राम या परवलय पथ पर आते हैं, ठीक है। इसमें और कुछ ज़्यादा है नहीं आपका। एक समान त्वरित ग्राफ भी देख लिया हम लोग और एक समान गति ग्राफ भी देख लिया, ठीक है। अब देखो आपने क्वेश्चन किया है कि ग्राफ ऐसा भी हो सकता है और हम एग्जांपल भी डाल रहे हैं। देखो ग्राफ ऐसा हो या ग्राफ ऐसा हो, ग्राफ में दो चीज देखना है। एक तो वो जब उसका वेग बढ़ेगा या घटेगा तो त्वरण उत्पन्न होगा, जब वेग बढ़ेगा या घटेगा तो क्या होगा, त्वरण उत्पन्न होगा। क्या होगा, त्वरण उत्पन्न होगा, ठीक है। तो वेग जब भी हो, देखो यहाँ पे ये जो है ग्राफ क्या है, ऊपर चढ़ा हुआ है। ग्राफ क्या है, ऊपर चढ़ा हुआ है। साफ साफ दिख रहा है कि वेग क्या आ रहा है, बढ़ रहा है, पॉजिटिव हो रहा है। क्या हो रहा है, बढ़ रहा है ना।
बारह।
तो वेग बढ़ रहा है तो त्वरण भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, त्वरण भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो इसका वेलोसिटी जो होगा वो क्या होगा, इंक्रीज करेगा, इंक्रीज इंक्रीज करेगा, ठीक है। अगर अगर ग्राफ इस तरह से हो, अगर ग्राफ इस तरह से हो, ध्यान से देखो, अगर ग्राफ इस तरह से हो, देखो यहाँ से वो चलना चालू किया था, कुछ ऊपर उठा, लेकिन उसका ग्राफ नीचे गिरने लगा। जैसे कि देखो आपको रोड मिला, बहुत फाका एकदम खुला है, एकदम मार दिया अस्सी का एक्सीलेटर, जा रहा है जा रहा है, धड़ले धड़ले, कोई मार्केट आ गया, अचानक से कोई डाइब्रेशन आ गया, ब्रेक ने क्या कर दिया, ब्रेक मार दिया, उसका क्या हुआ, स्पीड घट गया, स्पीड घट गया, यानी कि क्या हुआ, एक्सेलरेशन क्या चला गया, निगेटिव में चला गया ना, जिसको हम लोग मंदन बोलते हैं या डिटारेशन, डिटा क्या बोलते हैं, डिटारेशन इंग्लिश में मंदन बोलते हैं, ठीक है नहीं।
जी
तो जब ये एक्सेलरेशन निगेटिव में हो तो वेलोसिटी क्या हो रहा है, वो भी निगेटिव में हो रहा है। क्या हो रहा है, निगेटिव में हो रहा है।
निगेटिव में।
वेलोसिटी कुल मिलाकर क्या होगा, डिक्रीज होगा, यानी घटेगा। क्या होगा, घटेगा, घटेगा। ग्राफ को ऐसे पहचानो, इस तरह से ग्राफ हो। अगर इसमें पूछे कि वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है, क्या बोलेंगे, वेलोसिटी घट रहा है। इस तरह का ग्राफ हो, बोलेगा क्या वेलोसिटी बढ़ रहा है कि घट रहा है, बोलेंगे बढ़ रहा है। अगर बोलेगा क्या त्वरण बढ़ रहा है कि घट रहा है, बोलेंगे बढ़ रहा है। और इसमें पूछेगा त्वरण बढ़ रहा है कि घट रहा है, बोलेंगे घट रहा है। दूसरा बात, दूसरा बात वो तो क्लियर है ना,
जी सर।
क्लियर, ठीक है।
जी सर।
दूसरा बात देखो, जब ग्राफ जब ग्राफ थीटा जो बनता है, ये जो थीटा बनता है, किसी भी तरह का थीटा बने वो, किसी भी तरह का थीटा बने वो, किसी भी तरह का थीटा बने वो, एक तो यहाँ कौन बनाएगा ये, फिर ये यहाँ पर बनाएगा, यहाँ पर बनाएगा, यहाँ पर बनाएगा, कुछ भी थीटा बने, अगर वो थीटा नब्बे डिग्री से छोटा हो, देख रहे हैं हर जगह नब्बे डिग्री से छोटा है, नब्बे डिग्री मतलब ये ये इससे छोटा है, ये इससे छोटा है, इससे छोटा है, इससे छोटा है, यहाँ पर भी देखो नब्बे डिग्री से छोटा है, यहाँ पर भी देखो नब्बे डिग्री से छोटा है। वो नब्बे डिग्री से छोटा होगा तो वेलोसिटी क्या होगा, वेलोसिटी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर वो वो अगर वो नब्बे डिग्री से छोटा जाएगा, नब्बे डिग्री से बड़ा हो जाएगा, नब्बे डिग्री से बड़ा हो जाएगा तो वेलोसिटी वेलोसिटी निगेटिव होगा, मतलब घटेगा, डिक्रीज होगा। डिक्रीज कैसे होगा, स्पेलिंग बोलिए, इसका स्पेलिंग बोलिए, D C E R E R E A,
S E
F E.
सीधा सीधा लिखता हूं मैं, घटेगा। हाँ क्या होगा, घटेगा। वेलोसिटी क्या होगा, घटेगा। अभी देखो मैंने जो यहाँ पर देखा, ये जो है, ये जो ग्राफ बनाएगा ये भैया जो, अबे बे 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 क्या हो गया, हाँ ठीक है। अभी देखो जो मैंने ग्राफ बनाया, यहाँ जो ग्राफ बनाया, अभी देखो इसका जो इसने इसका जो बनेगा, इसका जो ये एक्स एक्सिस के साथ बनाएगा, इस तरह से टच कर रहा है ना, इस तरह से टच कर रहा है, देखो ये हुआ, क्या हो रहा है यहाँ पे, बढ़ रहा है वेलोसिटी, क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। देखो यहाँ पे वेलोसिटी बढ़ रहा है, त्वरण भी बढ़ रहा है। यहाँ पर देखो इसका जो इस तरह से आया, ये जो है इस तरह से टच किया, बोले थे ना एक्स डायरेक्शन में बनाएगा, इस तरह से थीटा बना रहा है, तो थीटा देखो नब्बे डिग्री से बड़ा है कि छोटा है,
बड़ा है नब्बे डिग्री।
बड़ा है ना।
बड़ा।
देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे लंब डालो, यहाँ पे देखो नब्बे डिग्री यहीं तक ना भैया, यहीं तक ना, ये तो बाहर जा रहा है, इससे बाहर जा रहा है, तो नब्बे डिग्री से बड़ा हुआ ना थीटा,
जी
जी सर।
सब संतुष्ट है या ऐसे जी कर रहे हैं? संतुष्ट है ना?
नहीं एकदम सर।
हाँ सर।
हाँ, तो थीटा जब नब्बे डिग्री से छोटा होगा तो घटेगा। देखो नब्बे डिग्री से थीटा जब नब्बे डिग्री से बड़ा होगा, नब्बे डिग्री से ये थीटा है जो स्लोप बन रहा है वो नब्बे डिग्री से बड़ा हो तो वेलोसिटी घटेगा। हाँ वेलोसिटी घटेगा। और बढ़ने वाला कहाँ पे लिखे है? हाँ, जब वो थीटा जो है नब्बे डिग्री से छोटा, नब्बे डिग्री से छोटा हो तो वो क्या होगा, वेलोसिटी बढ़ेगा, पॉजिटिव होगा। हम उल्टा साइन दे दिया है ना, सब कोई देख रहा है उधर से।
नहीं सर, साइन ठीक, हाँ उल्टा हो गया था।
नब्बे डिग्री से छोटा
इसका, हाँ इसका बड़ा ठीक
थीटा जो है जिधर मुंह खुला रहेगा वो बड़ा दर्शा रहा है, यानी नब्बे डिग्री से वो बड़ा है। थीटा जब नब्बे डिग्री से बड़ा है स्लोप क्या हो रहा है, घट रहा है, ठीक है। जिधर मुंह खुला रहेगा वो बड़ा है, जिधर मुंह खुला रहेगा वो बड़ा है। देखो यहाँ पे जिधर मुंह खुला है वो बड़ा है, तो थीटा वो बड़ा हो गया। ये क्या है, थीटा छोटा हो गया, किससे छोटा हुआ, नब्बे डिग्री से छोटा हुआ, तो क्या होगा, स्लोप बढ़ेगा, ठीक है। क्लियर है? यहां तक किन्हीं का कोई क्वेश्चन है तो बोल सकते हैं, बोलिए। स्लोप हम लोग आज पढ़ रहे कंप्लीट, बोलिए किन्हीं का कोई क्वेश्चन है?
नहीं सर।
नहीं सर।
अगर किन्हीं का हाँ
नहीं है।
नहीं है तो इसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है वो भी हम आपको बता दिए हैं, ठीक है। क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है वो भी बता दिए। एक ग्राफ देखते हैं थोड़ा सा हम लोग, ठीक है। देखो एक तो ये हम लोग पढ़ लिए हैं, जो ये क्या दर्शा रहा है, ये क्या दर्शा रहा है, ये वेलोसिटी है, ये ये समय है, इसमें त्वरण क्या है, जीरो है, वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है, क्लियर।
समान वेग।
वेलोसिटी कांस्टेंट है, त्वरण जीरो है।
जी
दूसरा ग्राफ लो, दूसरा ग्राफ लो, ये ए हो गया, ये बी हो गया। दूसरा ग्राफ लो, दूसरा ग्राफ में हम कुछ इस तरह से दर्शा रहे हैं, ठीक है, इस तरह से दर्शा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पॉइंट ए दे दिया ना, यहाँ पर पॉइंट बी दे दिए, यहाँ पर पॉइंट सी दे दिए। यहाँ पर आप देखेंगे एक चीज, अभी जो आपने क्वेश्चन किए थे उसी के तरह ये भी एक एग्जांपल है। ये y है, ये x है, x जो है वो समय है, y जो है वो वेलोसिटी है। यहाँ पर देखेंगे ग्राफ जो है मेरा क्या हुआ था, एकदम जैसा कि बोले आपको फाका रोड मिला, आप घुमा दिया एक्सीलेटर को, एकदम यहाँ तक आप पहुंच गए, ठीक है, आपका ग्राफ चढ़ गया। उसके बाद थोड़ा डाइवर्सन मिला, आपने क्या किया, आपने क्या किया, स्पीड कम कर दिया गाड़ी का, गाड़ी का स्पीड कम कर दिया, तो रफ्तार जिस तरह से बढ़ना था, जिस तरह से ऐसे जाना था, ऐसे ना जा करके क्या किया आप स्लो कर दिए, फिर आपको मिला एकदम फाका रोड, फिर आप ऊपर चढ़ने लगे। मतलब कि यहां से लेकर के यहां तक मेरा वेलोसिटी कुछ और है, दिख रहा है ना,
जी।
यहां से लेकर के यहां तक में वेलोसिटी कुछ और है, यहां से मेरा वेलोसिटी फिर चढ़ गया और उसके बाद वो चढ़ते चला गया, चढ़ते चला गया। देखो तो इसको बोलते हैं, यहाँ पर जो है वेलोसिटी जो है वो हमेशा बदल रहा है, बदल रहा है, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं, तो हम लिखे हैं वेरिएबल वेलोसिटी। वेरिएबल, वेरिएबल मतलब परिवर्तित होते रहा है, मतलब कि कंटिन्यू चेंज हो रहा है। हाँ, वेरिएबल वेलोसिटी मतलब कंटिन्यू वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, परिवर्तित, परिवर्तित वेग, ठीक है। अब देखो वेग कंटिन्यू बदल रहा है तो एक्सेलरेशन क्या होगा, वो भी बदलेगा। क्या होगा एक्सेलरेशन, क्या होगा, वो ही बदलेगा ना। यहां से यहां तक निकालेंगे तो कुछ और एक्सेलरेशन मिलेगा, यहां से यहां तक निकालेंगे तो कुछ और मिलेगा, यहां से यहां निकालेंगे कुछ और मिलेगा, क्योंकि हर जगह उसका ग्राफ क्या हो रहा है, बदल रहा है। तो एक्सेलरेशन भी होगा, क्या होगा एक्सेलरेशन, क्या होगा मेरा वेरिएबल, एक्सेलरेशन क्या होगा मेरा वेरिएबल होगा, ठीक है।
बदलेगा।
कोई दिक्कत
नहीं।
नहीं, नहीं।
नहीं।
और इसमें हम लोग को कुछ ज़्यादा ग्राफ में है नहीं, और आज ग्राफ भी खत्म कर दिया हम। अब देखो हम लोग के पास क्या बचा है, हम लोग का वेग से रिलेटेड सब कुछ खत्म हो गया। क्या हो जाता है इसको, सबको कम करता है, इसी में प्रॉब्लम होता है। देखो हम लोग का ये जो चैप्टर स्टार्ट किए थे हम लोग खत्म कर दिए। अब हम लोग पढ़ेंगे न्यूटन्स लॉ, गुरुत्वाकर्षण नियम या फिर बल के बारे में। तो हम लोग सबसे पहले न्यूटन्स लॉ पढ़ेंगे, ठीक है ना। और आज का समय नहीं है पढ़ने का, आज समय खत्म हो गया है इसका। हम लोग अभी मैथ स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा, मजा आ रहा है पढ़ने में?
जी सर।
हाँ, इसमें कितने लोग ऐसे हैं जो पैसा दे करके कहीं पढ़े हैं ट्यूशन कंपटीशन लाइन का?
पहली बार पढ़ा है कंपटीशन।
हम्म,
पहली बार पढ़ा है आपसे।
आवाजें नहीं आ रहा आपका, क्या बोले?
आपसे पहली बार पढ़ रहे हैं।
आज पहली बार पढ़ रहे हैं। और कोई पढ़े हैं क्या कहीं पे?
मैथ रीजनिंग का किए थे।
हाँ, ग्राफ के बारे में ना जल्दी कहीं पढ़ाता नहीं है, ठीक ना। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, आपका घटना चक्र होगा ना आपके पास बुक घटना चक्र में है दिया हुआ, ठीक है ना। ग्राफ पकड़ना है ना तो उसको पहले तोड़ देना है। उसका ग्राफ देखिए क्या कह रहा है, पहले मांगा क्या है उसने, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है कि डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है, उसको देखिए पहले, उसके बाद उस पर नजर मारना है, ठीक है ना। क्लियर? ठीक है, तो हम लोग इसमें अब बंद करेंगे, हम लोग जाएंगे मैथ की ओर। कोई दिक्कत?
सर बोल रहे हैं सर आज मेरा मतलब मैथ नहीं हुआ क्योंकि कॉलेज है, हमको निकलना पड़ेगा। आपका आठ बीस में जो सुवर्णरेखा एक्सप्रेस है उसमें पकड़ के जाना होगा, तो आज थोड़ा ऑफ कर रहे हैं सर क्लास।
क्लासें ऑफ कर रहे हैं। और देखिए ना, देखिए ना कितना लड़का आया है, देखिए ना, देख लेते हैं।
सर क्लास तो आप नहीं करना, थोड़ा नहाना फाना पड़ेगा तो इसलिए।
हाँ हाँ आप जा सकते हैं, मात्र सात कैंडिडेट है। हाँ मात्र सात कैंडिडेट है। हाँ मात्र सेवन कैंडिडेट आया है।
जी सर आज क्लास भी है तो सोमवार, इसलिए थोड़ा जाना पड़ रहा है, रिजल्ट लेना है थोड़ा। तो ऐसे तो
क्या करेंगे, मैथ पढ़ें, मैथ पढ़ेंगे सब कोई या क्लास को खत्म कर दें? क्या कैंडिडेट भी बहुत कम, देखें बहुत बदमाश है सब।
आज जुड़े भी नहीं है, उल्टा आपको बोलेगा दूसरा दिन उसी को दोहराने के लिए, इसलिए प्रॉब्लम भी हो जाएगा।
और बोलिए सब, बोलिए क्या किया जाए।
कोई दिक्कत नहीं है सर, जो अच्छा लगा।
छोड़ दीजिए सर।
हाँ देखो आप लोग को ना होमवर्क देते हैं, ठीक है ना। आपका जो ये है इसमें टाइम से टाइम जो भी आपका ग्राफ है उसको टोटल पढ़ लीजिएगा, और शुरू से लेकर के हमको लगता है इसमें कुछ नहीं बचा है आपका, ठीक ना। हमने यांत्रिकी से चालू किया था और आपका गति और विस्थापन, प्रोजेक्टाइल मोशन, सर्कुलर मोशन सब पढ़ा चुके हैं। यहाँ तक आपका कंप्लीट हो चुका है चैप्टर, ठीक है। चैप्टर नंबर चार तक कंप्लीट हो गया, चार तक कंप्लीट हो गया, ठीक ना। और दूसरा बात दूसरा बात ये कि जो आप पढ़ाए हैं उसका कॉपी तो आप लोग बनाते ही होंगे, उससे क्वेश्चन करना ही है। और थोड़ा सा इसको पलटा के देख लीजिएगा, वैसे इसमें इससे बाहर भी बताए हैं, ठीक ना। इसमें ऐसा कुछ रहा नहीं आप लोग को पढ़ने के लिए किताब, ठीक ना। हम टोटल इससे आप लोग को छाप दिए हैं, उस पर बता दिए हैं टोटल, ठीक ना।
सर डेली का जी एस का होमवर्क दीजिएगा।
जी सर।
अभी देखो वो ठीक है, अभी हम लोग पढ़ेंगे जो बल पढ़ लेंगे और कार्य शक्ति ऊर्जा जो है आपका, यानी कि वो शक्ति कार्य और क्या बोलते हैं ऊर्जा, हाँ वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद ढेरों सारा इस पे न्यूमेरिकल हम लोग करेंगे, ढेरों सारा क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक ना। क्योंकि ये सारे अगर देखा जाए, आप जो भी बुक उठाएंगे सारे का जो न्यूमेरिकल है वो वो मिक्स है। तो इन सारे को अभी तक यहाँ तो खत्म किया, अब इन सारे को खत्म करके उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो क्लास को छोड़ देते हैं तब यहीं पे, और कैंडिडेट भी नहीं है, ठीक है ना, इस, इतना ही रहने देते हैं, ठीक है,
जी सर। जी।
ठीक।
ठीक है ना। और आप लोग जो है क्या करना है, ये जो हम बोले हैं, जो आप शुरू से लेकर के जो गति का चैप्टर था या यांत्रिकी जो चैप्टर था, जितना पढ़ा है सारा सारा रिवीजन कर लीजिए, ठीक ना। रिवीजन करके उसके बाद आगे बढ़ना है, और आगे जो बढ़ना है वो अपने टाइम टेबल के अनुसार, जो टाइम टेबल बनाए हैं, ठीक है।
जी सर। जी।
और कल कल पुनः क्लास होगा, फिर कल पुनः क्लास होगा। ड्यूटी जाएंगे आज हम चौदह बजे और आ जाएंगे कल बारह बजे आ जाएंगे दिन में, फिर सुबह शाम में पाँच बजे क्लास होगा कल, ठीक।
जी सर। जी sir. Ji ji.
Thank you.